नारियल तेल में मिलाकर दो बूंद इस चीज को लगाने से बालों की लंबाई दस गुना बढ़ेगी केवल दो दिन, वो भी हंड्रेड परसेंट कारगर। अगर आप बालों की लंबाई को सच में बढ़ाना चाहते हैं तभी इस वीडियो को देखें, क्योंकि ये वीडियो बहुत ही खास है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Roganusar में एक बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। इस नुस्खे को बनाने के लिए सबसे पहले हमने लिया है यहाँ पर तीन ऑयल, अरंडी का तेल यानी कैस्टर ऑयल, तिल का तेल और लिया है नारियल का तेल। दोस्तों, हमें सभी तेलों का उपयोग नहीं करना है इस नुस्खे के लिए। आगे हम इसमें से एक या दो ऑयल का केवल यूज करेंगे, लेकिन अपने बालों में आप उपयोग करने के लिए इन तीनों में से किसी भी ऑयल को उपयोग कर सकती हैं मिला के, जो आपके बालों में सूट करता हो। दोस्तों, सबसे पहले हमने ले लिया है नारियल का तेल। यह हमारे बालों की लेंथ को बढ़ाने के लिए बहुत ही कारगर होता है, बहुत तेजी से हमारे बालों को बढ़ाता है। दोस्तों, यहाँ पर हमने लिया है एक चम्मच नारियल का तेल। हमने नारियल के तेल को पहले ही गर्म कर रखा है ताकि वो पिघल सके। ठंड के मौसम में नारियल का तेल जमना आम सी बात है, इसलिए आप इसे हल्का गुनगुना करके ही उपयोग करें ताकि आपके स्कैल्प आपके बालों में लगाने में आसानी हो। नारियल का तेल बालों के लिए बेहद फायदेमंद होते हैं। इसमें फैटी एसिड होता है, एंटी फंगल गुण होते हैं और साथ ही साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल गुण भी होते हैं जो हमारे बालों को चमकदार मुलायम बनाते हैं और हमारे स्कैल्प में किसी भी संक्रमण को दूर करते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि स्कैल्प में कुछ संक्रमण हो जाते हैं जिससे बालों की झड़ने की समस्या शुरू हो जाती है। तो वैसे भी स्कैल्प पे तो हम अपनी आंखों से देख नहीं सकते, तो इस तरीके को अपनाकर आप अपने बालों को तेजी से लंबा और घना कर पाएंगे। नेक्स्ट हम ले रहे हैं अरंडी का तेल यानी कैस्टर ऑयल। जी हाँ दोस्तों, कैस्टर ऑयल भी आपके बालों के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। यह तेल बहुत ही चिपचिपा होता है, इसलिए इसमें आप नारियल का तेल जरूर मिला लें, क्योंकि जब तक आप इसमें कुछ अन्य तेल नहीं मिलाएंगे तब तक इसका चिपचिपापन नहीं जाता है। बहुत ही गाढ़ा तेल होता है ये। दोस्तों, इस तेल में तमाम पोषक तत्व होते हैं जो बालों की ग्रोथ और उनकी हेल्थ को दुरुस्त रखने में योगदान देते हैं। इसके अंदर रिकिनोलेइक एसिड पाया जाता है जो स्कैल्प में रक्त परिसंचरण को तेज करता है, यानी कि हमारे स्कैल्प के ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाता है। और अगर स्कैल्प की ब्लड सर्कुलेशन अच्छी रहेगी तो बालों की ग्रोथ होना तो तय है, गारंटी के साथ। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके स्कैल्प में रूसी है तो रूसी को समस्या को भी खत्म करेगा। रूसी होने पर बाल बहुत ज़्यादा टूटते हैं, बाल बहुत ज़्यादा रूखे हो जाते हैं, तो ऐसी समस्या को भी ये ऑयल, ये नुस्खा बहुत ही आसानी से खत्म कर देगा, जिससे आपके लंबे बालों का सपना आसानी से पूरा हो जाएगा।
अरंडी के तेल में ऐसे भी गुण होते हैं जो बालों को स्वस्थ बनाने के साथ साथ है डैंड्रफ, दो मुँहे बाल और स्कैल्प इन्फेक्शन जैसी कई समस्याओं को दूर करते हैं। अगर आपको बालों को लंबा करना है, घना करना है तो आप इस नुस्खे को जरूर आजमाएं। आपको अच्छे से इसे चम्मच की मदद से मिला लेना है। नेक्स्ट हम ले रहे हैं विटामिन ई कैप्सूल। जी हाँ दोस्तों, विटामिन ई कैप्सूल आपको आसानी से किसी भी दुकान पर, किसी भी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा। अपने बालों को लंबा और घना करने के लिए आप विटामिन ई कैप्सूल का उपयोग जरूर करें। बालों को तेजी से लंबा करेगा, बालों की लेंथ को बढ़ाएगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं तो पतले बालों को घना करने में मदद करेगा दोस्तों। रूसी की समस्या को तो आसानी से ठीक कर देगा। अब बाल में अगर रूसी होती है तो बहुत ही प्रॉब्लम होने लगती है, हमारे बालों में बाल झड़ने लगते हैं। इसमें हाइड्रेटिंग और एंटी एजिंग गुण होते हैं जो त्वचा और बालों के लिए बेहद ही फायदेमंद होते हैं। कुछ लोग इसे अपने स्किन पर भी यूज करते हैं जिससे स्किन टाइट होती है। दोस्तों इसके गुण बहुत सारे हैं, लेकिन अगर आप बालों पर इसका उपयोग करते हैं तो आपके बालों की लेंथ बहुत ही अच्छी होगी। आपको एक चाकू की मदद से इसमें छोटा सा छेद करना है और इसे बूंद बूंद करके इसे निकाल लेना है। अच्छे से आपको इसे दबाकर निकालना है। जितना भी ऑयल, जितना भी जेल इसके अंदर है, पूरा हमें निचोड़ लेना है अच्छे से। आजकल बदलती लाइफस्टाइल के कारण बालों पर बहुत ही बुरा असर पड़ रहा है। बाल रूखे और बेजान होकर टूटने लग रहे हैं। बालों के झड़ने की इस समस्या को रोकने के लिए विटामिन ई कैप्सूल सबसे किफ़ायती और बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आपके बालों की लेंथ को बढ़ाएगा, बालों के झड़ने की समस्या को तो बिल्कुल खत्म करेगा। दोस्तों अगर आप बालों को तेजी से लंबा करना चाहते हैं तो इस नुस्खे को अपने बालों पर जरूर उपयोग करें। आपको चम्मच से इसे अच्छे से मिला लेना है, अच्छे से फेंट लेना है। आगे हम आपको बताएंगे कि इसे उपयोग करना है कैसे। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर बेल आइकॉन जरूर दबाएं। और अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिले तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों आपको इसे लगाने के लिए रात को सोने से पहले अपने स्कैल्प में लगाना है। दोस्तों स्कैल्प में ध्यान रखना है, खोपड़ी के स्किन पर अच्छे से अंगुलियों के पोर से अच्छे से मालिश करते हुए लगाना है। और अगर बच जाए तो बालों की लेंथ पे लगा सकते हैं, लेकिन आपको स्कैल्प पर ही लगाना है। रात को सोने से पहले और सुबह को अच्छे से शैम्पू से धुल लेना है। इसे आप सप्ताह में दो बार उपयोग करें, यानी कि एक सप्ताह में दो दिन ही इसका उपयोग आपके बालों के लिए काफ़ी होगा। कभी भी इसे भूलकर दिन में ना लगाएं। दिन में वैसे भी आपको ऑयल नहीं लगाना चाहिए, इससे आपके बालों में धूल मिट्टी चिपक जाती है और बाल टूटने लगते हैं। तो आप रात को सोने से पहले ही लगाएं और सुबह बालों को अच्छे से शैम्पू कर लें। बालों की लेंथ को तेजी से बढ़ाने के लिए अगर आप कुछ हेयर प्रोडक्ट चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चेक कर सकते हैं। आयुर्वेदिक है, केमिकल फ्री, केमिकल फ्री चीज़ों का ही उपयोग करें और बालों को तेजी से लंबा और घना करें।